ये दुम्या का डर नहीं जो तुझे उलने से रोका है तू कैद है अपने ही नजरिये के पिंजरे में इसलिए अगर तुम अपनी असफलताओं की वज़ा दूसरों को मानते हो तू ये तुम्हारी सबसे बड़ी गलब सैमी है क्योंकि तुम्हारी समस्याओं का हल किवल तु दूसरों के पास तु किवल सुझाओं होते हैं इसलिए अगर जिंदगी में आगे बढ़ना है तो बहरे बन जाओ क्योंकि कुछ लोगों को छोड़कर बाकी सब मनोवल गिराने वाले होते हैं और हमेशा ये बात याद रखना कि इंसान सफल तब होता है जब वो दुनिया को नहीं बलकि खुद को बदलना सुरू कर देता है इस दुनिया का हर काम आसान है किवल अंदर से आवाज आनी चाहिए यदि आप सीखने के लिए तैयार नहीं तो कोई आपकी मदद नहीं कर सकता और अगर आपने सीखने के लिए दिरन निश्चे कर लिया है तो आपको य सबका आता है कभी निंदा से घबरा कर अपने लक्ष को न छोड़ो क्यूंकि लक्स प्राप्ति होती ही लोगों की राय बदल जाती है यह इस दुनिया का कड़वा सच है जब आप असफल होंगे तो लोग आप पर हसेंगे लेकिन जब आप सफल हो जाएंगे तो यही एक्तिस सफल हुआ है जिसने अपने समय की कीमत समझी है समय आपका है चाहे तो इससे सोना बना लो और चाहो तो इससे सोने में जुजार दो क्योंकि समय वीप जाने के बाद अगर कडर की जाई तो वह कडर नहीं बलकि अप्सोष कहा जाता है और हमेशा यह बात याद और अभी अपने खिलाफ होने वाली बात को खामोसी से सुन लीजिए क्योंकि वक्त ये उसका बेहतरीन जबाब देगा कभी किसी के साथ उम्मीद मत करना क्योंकि जब मंजिल तुम्हारी है तो मुस्किलें भी तुम्हारी ही हैं और ये जिन्दगी की कड़्वी सच्चाई है कि मस्वरे देने तो हर कोई चला आता है पर साथ कोई नहीं देगता क्योंकि उस इंसान की फितरत बहुत खुदगर्ज होती है किसी को पसंद करता है तो बुराई नहीं देखता और किसी से नफरत करता है तो उसकी अच्छाई नहीं देखता कोई अगर आपके अच्छे काम पर संदेई करता है तो करने देजिए क्योंकि सक हमेशा सोने की सुद्धता पर किया जाता है ना कि कोईले की कालिक पर दोस्तों वीडियो के अंत में सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि सफलता सुबह के जैसे होती है मांगने से नहीं बलकि जागने से मिलती है और मंजिलें सिर्फ उन्हीं को मिलती है जो अपनी जित पर अड़े होते है